जय हिंद जोहार, आप सभी को सुप्रभात। तो यहाँ पर आज दिनांक 6 नवंबर 2024, आज हम इस वीडियो में आज के मुख्य समाचार कक्षा एक से लेकर के 12 तक के विद्यार्थियों के लिए समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी के प्रश्न, मोटिवेशनल स्टोरी सुविचार के साथ करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। सबसे पहले आज छठ पूजा खरना की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। यहाँ पर छठ पूजा के दौरान एक बहुत ही दुखद खबर निकल के आ रही है। मशहूर लोक गायिका यहाँ पर शारदा सिन्हा का निधन हो गया है। बिल्कुल साथियों, यहाँ पर इनका निधन हो गया है। उनके गीत को जब आप उनके गीत को सुनोगे, आज भी आप YouTube पे जाकर के सर्च करोगे छठ पूजा गीत बाय शारदा सिन्हा, तो उनके गीतों को सुनकर आपके भीतर का रोम रोम जग उठेगा। वो बोलते हैं ना, छठ पूजा के गीत से ही भीतर का रोम रोम जग उठता है। तो इस प्रकार उनकी आवाज़ में इतने ज़्यादा मिठास थी कि उन्हें बिहार की स्वर कोकिला भी कहा जाता था। ठीक है साथियों, तो कल उनका निधन हो गया है, वे आईसीयू में भर्ती थी। चलिए अब यहाँ पर प्रारंभ करते हैं आज के सुविचार के साथ। आज का सुविचार कहता है, हमें ऐसी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्माण हो, मन की शक्ति बढ़े, बुद्धि का विकास हो और मनुष्य अपने पैरों पर खड़ा हो सके। ये बात स्वामी विवेकानंद ने कहा था। We require such education which build character, increase mental power, develops intellect and enables a man to stand on his feet. तो आज सबसे पहले हम यहाँ पर आज के मुख्य समाचार पढ़ लेते हैं। देखिए, आप मुख्य समाचार पढ़िएगा तो आपको दिमाग में ये सारी चीज़ें एक लाइन से बैठ जाएगी। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय समाचार है, अमेरिका में राष्ट्रीय चुनाव के लिए मतदान शुरू हो गए हैं और अमेरिका में जो है डोनाल्ड ट्रंप, याद रखेंगे डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस, इन दोनों के बीच कांटे की टक्कर है। यहाँ पर पाँच नवंबर को इसका मतदान शुरू हुआ है, छः नवंबर को आज भी मतदान होगा। राजकीय खबर है, नहीं रही लोकप्रिय गायिका शारदा सिन्हा, बहत्तर वर्ष की आयु में दिल्ली के एम्स में हुआ निधन। ठीक है, खेल जगत का समाचार है, भारतीय boxer Mandeep Jangra super featherweight boxing के वर्ल्ड चैंपियन बने हैं। मनदीप, यहाँ पे भारतीय बॉक्सर जो है मनदीप जांगड़ा, यह हरियाणा से बिलोंग करते हैं। अगला दे रखा है यहाँ पर, अब समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी का प्रश्न स्टार्ट होता है, जो कि पहला है प्राथमिक स्तर का प्रश्न। वैसे तो इसका जवाब सभी कोई दे सकते हैं, लेकिन कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के विद्यार्थी इसे रट लीजिए, याद कर लीजिए। पहला प्रश्न है, एक पहेली है, खरीदने पर काला, जलाने पर लाल, फेंकने पर सफेद, रंग बदलने का खेल है इसका निराला, बूझो इसका नाम क्या है। खरीदते हैं तो काला होता है, जलाते हैं तो लाल हो जाता है, फेंकते हैं तो सफेद हो जाता है। बिल्कुल सही, कोयला। कोयला को खरीदते हैं तो काला होता है, जलाते हैं तो आग लाल हो जाता है और फेंकते हैं तो छाई या फिर बानी जो होता है वो सफेद रंग का होता है राख। मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है? याद रखेंगे मानव के शरीर में कुल 206 हड्डियां होती है। और 206 हड्डियों में भी हम देखें तो यहाँ पर सबसे बड़ी हड्डी, सबसे बड़ी जो हड्डी होती है वो फीमर होती है, जो हमारी जांघ में पाई जाती है। सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेपीज होती है, जो हमारे कानों में पाई जाती है। याद रखेंगे, पूछेगा कि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी का नाम क्या है, बताएंगे फीमर। कहाँ पाई जाती है? हमारे जांघ में। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज। कहाँ पाई जाती है? कान में। याद रखेंगे, मानव शिशु, मानव शिशु जब जन्म लेता है तो उसमें के शरीर में 300 हड्डियां होती है, ये भी याद रखेंगे, 300 हड्डियां होती है। बाद, बाद में छोटी छोटी हड्डियां जुड़ जाती है बड़ी हड्डियों में। अगला दे रखा है, फुटबॉल खेल के एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो सही उत्तर है यहाँ पर 11, 11 यहाँ पर प्लेयर्स होते हैं। एक वर्ष में कितने सप्ताह होते हैं? बहुत ही शानदार सा प्रश्न है, 52 सप्ताह। मैंने आप सभी को करवा दिया था, परसों ही करवाया था। एक वर्ष में 12 महीने होते हैं, जिसमें से 7 महीने 31 दिनों के, 5 महीने यहाँ पे 7 और 4 महीने 30 दिनों के, उसके बाद फिर यहाँ पर एक महीना जो है 28 या 29 दिनों का होता है। एक वर्ष में 52 सप्ताह, एक वर्ष में 365 दिन सामान्य वर्ष, 366 दिन लीप वर्ष का होता है। सही बच्चों को याद है? चलिए, कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? कंप्यूटर को हिंदी में संगणक कहते हैं। कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू को कहते हैं, याद रखिएगा। अगला जो प्रश्न है इसका जवाब उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चे यानी कक्षा 6, 7, 8 के बच्चे जवाब देंगे, नोट कर लेंगे। दे रखा पहला प्रश्न, Jharkhand राज्य प्रतिवर्ष अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? सही उत्तर है 15 नवंबर। और इस बार फिर से 15 नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस मनाएगा, क्योंकि 15 नवंबर सन 2000 को ही Jharkhand बिहार से अलग होकर एक नया राज्य बना था। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सही उत्तर है सहारा रेगिस्तान। सहारा रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। भारत का रेगिस्तान कौन सा है? तो भारत में है थार मरुस्थल। याद रखेंगे, यदि आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर भारत में कौन सा मरुस्थल स्थित है, थार मरुस्थल। वायु की गति मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो सही उत्तर है बच्चा एनीमोमीटर का प्रयोग किया जाता है। चौथा प्रश्न, विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? भारत देश का। बिल्कुल साथियों, हमारे प्यारे भारत देश का है सबसे बड़ा लिखित संविधान। यहाँ के संविधान के बारे में बोला जाता है कि यह ना तो अधिक लचीला है और ना ही अधिक कठोर है।
किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? सही उत्तर है दामोदर नदी। यही आपसे पूछ ले किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं, तो आप क्या बताएंगे? बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं। कोसी का जल उपद्रव से इतना ज़्यादा हर बार बाढ़ आता है और बहुत सारे चीज़ों का जल जीवन का नुकसान होता है। अगला दे रखा है माध्यमिक स्तर का प्रश्न, जो कक्षा 9, 10, 11, 12 के विद्यार्थियों को पूछ, यहाँ पर यहाँ पे 9, 10, 11, 12 के विद्यार्थियों के लिए शानदार से प्रश्न है। इन प्रश्नों को आपको ध्यान में रखना ही चाहिए। कहता है पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के मसौदे को तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर है के कस्तूरी रंगन। क्या होगा? के कस्तूरी रंगन। भारत की साक्षरता दर कितनी है? याद रखेंगे चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत भारत की साक्षरता दर है। Jharkhand की साक्षरता दर कितनी है? तो Jharkhand की साक्षरता दर चौंसठ दशमलव चार प्रतिशत। साक्षरता दर होती क्या है? तो सात वर्ष से अधिक व्यक्ति जिसे पढ़ना लिखना आता हो, किसी एक भाषा को अच्छे से पढ़ लेता हो, लिख लेता हो, समझ लेता हो, वह व्यक्ति साक्षर कहलाता है। यहाँ पर देश में सबसे अधिक साक्षरता दर है वो जो केरल की है। विश्व का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो ये है तक्षशिला विश्वविद्यालय। भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 11 नवंबर को मनाया जाता है जी। आज के महत्वपूर्ण दिवस, तो आज नेशनल स्ट्रेस अवेयरनेस डे है, ठीक है। प्रेरक प्रसंग, आज का प्रेरक प्रसंग है, मोटिवेशनल स्टोरी है नन्हा दीपक, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक गांव में एक छोटा सा लड़का रहता था जो बहुत गरीब था। उसके पास किताबें नहीं थी, लेकिन वह हमेशा ज्ञान प्राप्त करने के लिए उत्साहित रहता था। एक दिन उसने देखा कि गांव में एक बड़ा दीपक जल रहा था, लेकिन उसके आसपास अंधेरा था। लड़के ने सोचा, अगर यह दीपक अपनी रोशनी दूसरों को दिखा सकता है तो मैं भी अपनी पढ़ाई से दूसरों को रोशनी दे सकता हूँ। उस लड़के ने ठान लिया कि वह जितना हो सकेगा सीखने की कोशिश करेगा, भले ही उसके पास साधन कम हो। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाई और वह गांव के सबसे समझदार लड़का बन गया। उसकी प्रेरणा और मेहनत ने उसे सफल बना दिया। सीख मिलती है, जीवन में चुनौतियां होगी, अगर आप अपने लक्ष्य को पाने के लिए संघर्ष करते हैं तो आपका सफलता आपके कदम चूमेगी। ठीक है साथियों, तो ये था आज का आपका समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी के प्रश्न। साथ ही साथ आपको यहाँ पर आज के मुख्य समाचार। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप सभी हो सकेगा तो शारदा सिन्हा जी का गीत सुनिएगा, बहुत ही यहाँ पर प्रेरणादायक होता है बच्चा। धन्यवाद।